इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी-बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
के मुताबिक पाकिस्तान ने एक्शन प्लान के 27 में से 24 अहदाफ पर अमल दरामद कर लिया है और अब इसे तीन अहदाफ पर मज़ीद काम करना होगा। तो उम्मीद की जा सकती है कि पाकिस्तान इंशाअल्लाह जून 2021 में फैटफ की ग्रे लिस्ट से निकल आएगा। हिलाली साहब, ये सताईस में से 24 चीज़ों पे तो हमने अमल कर लिया, अब बाकी सिर्फ तीन चीज़ें रह गई हैं। तो आप क्या समझते हैं, वाकई वाकई हम निकल आएंगे या जानबूझ के किसी लॉबी के तहत पाकिस्तान को अभी तक ग्रे में से वाइट लिस्ट पे नहीं लाया जा रहा?
मैं नहीं समझता हूँ कोई लॉबी पे है। हिंदुस्तान तो ब्लैक लिस्ट का उनका इरादा था और अब ये ब्लैक लिस्ट पे हम नहीं जा रहे हैं, शुक्र है, और बड़ा अच्छा काम हमने किया है और जो भी लोग हमारे तरफ से काम किया है उनको मुबारक देना चाहिए, एक्सेलेंट वर्क। मगर मैं दो चीज़ें जल्दी से बताना चाहता हूँ जो मैं थोड़ा सा हैरान हूँ। जब हम लोगों को पता है कि ये ड्राइविंग फोर्स इस पूरे एक्शन का हिंदुस्तान है, जब हमें पता है कि हिंदुस्तान हर चीज़, हर किस्म की इंफॉर्मेशन देता है इन लोगों को और वो गलत इंफॉर्मेशन भी देता है हमें पकड़ने के लिए, जब हमें पता है कि बिग मनी जो है हिंदुस्तान को रूल करता है, ये आपने किसानों का प्रोटेस्ट देखा है, इट मींस बिग मनी, जो कॉरपोरेशंस हैं, ये जो अमीर लोग हैं, इनके बिलियनर्स जो हैं, ये अंबानी, इन तरीके के लोग, दे रूल, वो, वो बीजेपी को फंड करते हैं, उनके पार्टी के कैंपेन्स को फंड करते हैं, मोदी को फंड करते हैं। वो लोग हैं जो किकबैक्स और कमीशंस लेते हैं। और अगर आप जानना चाहते हैं उन्होंने किकबैक्स और कमीशंस किधर लिया है, ये एक हॉलमार्क बन गया है मोदी के डील पे, रफाइल के मामले में लिया है। और आप यकीन करेंगे कि ये जो रफाइल फाइटर एयरक्राफ्ट से किकबैक्स और कमीशंस जो मिले हैं थैंक्स टू मोदी, इन मोदी को और उसकी पार्टी को, एक कानून उन्होंने अभी पास किया है कि कोई ऑडिट नहीं हो, हो सकता है, कोई ऑडिट नहीं हो सकता है गवर्नमेंट प्रोजेक्ट का जब तक गवर्नमेंट इजाजत ना दे। इसके मतलब यह है कि जब तक चोर को आप, <laughs> चोर आपको इजाजत ना दे कि उसकी चोरी पकड़े, आप उसको पकड़ नहीं सकते। ये क्या है? ये हुंडी, आपको पता है हुंडी में जिधर हुंडी होता है मनी लॉन्ड्रिंग होता है। हमें जानते हैं, हमारा एग्जाम्पल ये है, इंडिया में वाइड रेंजिंग हुंडी है। क्यों नहीं भाई पकड़ते उन लोगों को जो बीजेपी के साथ हुंडी करते हैं? क्यों नहीं आप गोल्ड मार्केट, सबसे बड़ा गोल्ड का मार्केट दुनिया में हिंदुस्तान है, गोल्ड ट्रेडिंग उधर है, open door for money laundering.
इस हद तक तो उन्होंने हमें कह दिया है कि बैंक के थ्रू मनी परचेसेस और गोल्ड परचेसेस होंगे। क्यों नहीं हिंदुस्तान में ऐसा हो सकता है? क्यों नहीं हम ये रेज करते हैं जब हम मीटिंग्स में जाते हैं? और फाइन, ये तो हद है जी।
हिलाली साहब, हिला हिलाली साहब हद तो है, लेकिन इससे भी बड़ी एक बात है मैं आपको बताऊं, जो आप हुंडी का जिक्र कर रहे थे ना, तो सिर्फ इंडिया में ही हुंडी बहुत ज़्यादा नहीं होती, बल्कि आपको हैरत होगी कि दुबई में और यूके में भी जो हुंडी का पूरा एक नेटवर्क है उसको इंडियन कंट्रोल करते हैं, वो सारे नेटवर्क को इंडियन कंट्रोल करते हैं।
जी। हाँ।
तो इसलिए इस लिहाज से इंडिया तो पूरी दुनिया में है।
करेक्ट,
और अगर आप अफगानिस्तान में देखें तो वहाँ तो दहशतगर्द ग्रुपों को इंडियन सप्लाई देते हैं और पैसे देते हैं, फंडिंग करते हैं। अब तो अब तो यूरोपियन जो कंपनीज हैं, यूरोपियन कंपनीज के हवाले से आपने देखा यूरोपीय यूनियन ने इस पे बातें कर दी।
यस।
लेकिन मैं आपको इंटरेस्टिंग बात सुनाना चाहूँगा फैटफ के हवाले से कि जब इलामिये के बाद सहाफ़ी वहाँ मौजूद थे तो एक इंडियन सहाफ़ी ने पहले फैटफ के चेयरमैन से पूछा कि जनाब पाकिस्तान को आपने ब्लैक लिस्ट में शामिल क्यों नहीं किया? तो उसके बाद उन्होंने इस पर जवाब दिया कि इसलिए नहीं किया कि उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया और मज़ीद भी उन्होंने यकीन दहानी कराई है कि हम मज़ीद भी जो तीन पॉइंट रह गए इस पर भी करेंगे और हमें उम्मीद है कि वो कर लेंगे और ये वक्त भी किसी को ब्लैक लिस्ट में डालने का नहीं है। उसके बाद एक Pakistani सहाफ़ी जो वहाँ मौजूद थे उन्होंने भी फिर उस चेयरमैन से, फैटफ के चेयरमैन से सवाल पूछा कि जनाब हमें भी ये बता दें कि इंडिया जो हमेशा दहशतगर्दों की सपोर्ट करता है तो आपने इंडिया पे फैटफ के हवाले से इसको ग्रे लिस्ट में क्यों नहीं डाला? तो उन्होंने कहा जी जब हम मुनासिब समझेंगे तो उस वक्त इंडिया को भी ग्रे लिस्ट में डाल देंगे। तो हिलाली साहब आप ये भी उम्मीद रखें, सुन लें, हाँ जी, ये भी उम्मीद रखें कि जब पाकिस्तान निकलेगा, पाकिस्तान ग्रे से इंशाल्लाह वाइट में आ जाएगा, तो आप जल्द देखेंगे कि इंडिया जो है वो ग्रे में चला जाएगा।
नहीं, मैं आपको बता दूं, यस यस, इंशाअल्लाह ऐसा होगा। और सुना है कि जून में ये होने का इम्कान है। मगर एक दो चीज़ें आपको मैं जल्दी से अभी बता दूं। बहुत सारे स्मगलर्स हैं हिंदुस्तान, बड़े बिलियनियर्स हैं जो बाहर हैं मुल्क के, भगोड़े हैं हिंदुस्तान से, उनको पकड़ा जाता है। उनको जब पकड़ा जाता है तो वो वापस हिंदुस्तान उनको भेजा जाता है, जिधर वो एक डील कर लेते हैं गवर्नमेंट से और कुछ देर के बाद वो निकल जाते हैं, माने गवर्नमेंट को पैसे दे के निकल जाते हैं। भाई बड़े चोर हैं उधर भाई, डाकू नंबर वन है बॉम्बे में जो हुंडी और और स्मगलिंग हो रहा है वो तो मशहूर है, और उनके जो चोर हैं उनके लिंक्स हैं बीजेपी के साथ। तो माफ करिए, मेरे ख्याल में हम जब जाते हैं ऐसे मीटिंग को, हमें उठ के खड़े होके कहना चाहिए और हमारे जो दोस्त हैं उनको बताना चाहिए और उनको कहना चाहिए let's take a joint stand. अभी हम बात कर रहे हैं इसके बारे में।
तो गाइज़ ये वीडियो होता है यहाँ पर ख़त्म, आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। तो आपने सुना Pakistani media को, Pakistani media डिस्कस कर रहा था FATF के रिज़ल्ट के आने के बाद। आपको पता होगा पाकिस्तान एक बार फिर से ग्रे लिस्ट में आ चुका है। ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान बहुत लंबे समय से है और फिर से जून तक पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में बना रहेगा। आपको बता दें दोस्तों कि पाकिस्तान FATF की जिस वाइट लिस्ट की बात कर रहा है, ऐसी कोई वाइट लिस्ट है ही नहीं। FATF में दो तरीके की लिस्ट होती है बेसिकली, एक होती है ब्लैक लिस्ट, एक होती है ग्रे लिस्ट। और पाकिस्तान बोल रहा है कि हम वाइट लिस्ट में कब आएंगे। हालांकि पाकिस्तान एज एग्जांपल बोल रहा है। आपको बता दें कि ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट के अलावा कोई लिस्ट नहीं होती। अगर कोई देश होता है तो इन दोनों लिस्टों से बाहर होता है, जिसे पाकिस्तान वाइट लिस्ट कहकर रेफ़र कर रहा है। तो दोस्तों पाकिस्तान टेररिज्म, फाइनेंशियल जो टेररिस्ट को वगैरह वगैरह जो मतलब पैसे भेजे जाते हैं, बैंक ट्रांजैक्शन होते हैं, उसके अंतर्गत और बहुत सारी चीज़ों को देखते हुए पाकिस्तान फिर से ग्रे लिस्ट में ही रहेगा। हालांकि ग्रे लिस्ट वाले भी मुझे समझ में नहीं आ रहा है FATF वाले क्या देख रहे हैं। ब्लैक लिस्ट करें पाकिस्तान को जितना जल्दी हो सके। आपको भी पता है इस मतलब ग्रे लिस्ट होने के बाद पाकिस्तान ने सीधा सीधा आरोप भारत पर लगाया है और ये उनका बनता भी है, क्योंकि वो तो अपना भी भारत भी चाहता है कि पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट हो, क्योंकि पाकिस्तान में टेररिज्म को जिस तरीके से पानी, खाद और सब कुछ दिया जाता है वो शायद दुनिया के किसी देश में दिया नहीं जाता। मतलब हर जो पाकिस्तान के पड़ोसी हैं सब पाकिस्तान पर टेररिज्म के आरोप लगाते हैं। तो पाकिस्तान को भी सच्चाई का सामना करना चाहिए और टेररिस्टों पर कुछ लगाम लगानी चाहिए। हालांकि पाकिस्तान इन चीज़ों को ना करके पाकिस्तान के इमरान खान अमेरिका और चाइना की सुलह कराने की बात करते हैं। मतलब आप समझ सकते हो कि जितनी चद्दर है उससे ज़्यादा ये मतलब पैर फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो ऐसा ही होगा। दोस्तों ये वीडियो होता है ख़त्म। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, comment बॉक्स में अपने सुझाव शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।